ओम श्री गणेशाय नमः। संतोषी माता व्रत की कथा। इस व्रत को करने से जीवन में सभी प्रकार का सुख मिलता है। शुक्रवार को इस कथा को सुने बिना नहीं मिलता शुक्रवार के व्रत का कोई फल, इसलिए व्रत उपवास के साथ इस कथा को अवश्य ही श्रवण करना चाहिए। शुक्रवार के दिन माँ संतोषी का पूजन किया जाता है। इस दिन माता की आरती कथा जरूर सुनी जाती है, आरती की जाती है, प्रसाद वितरित किया जाता है। माता संतोषी की कथा इस प्रकार है। एक बुढ़िया थी, उसके सात बेटे थे, छह कमाने वाले थे, जबकि एक निकम्मा था। बुढ़िया छहों बेटों की रसोई बनाती, भोजन कराती और जो कुछ जूठन बचता वह सातवें बेटे को दे देती। एक दिन वो अपनी पत्नी से बोला, मेरी माँ हमें बहुत प्यार करती हैं। पत्नी बोली, क्यों नहीं, तुम्हें जो सबका जूठन खिलाती हैं। वह बोला, ऐसा नहीं हो सकता, मैं जब तक अपनी आंखों से ना देख लूँ नहीं मानूंगा। बहू हंसकर बोली, देख लेंगे तो मान जाओगे। बोला, हाँ। कुछ दिन बाद त्योहार आया। घर में सात प्रकार के भोजन, चूरमे के लड्डू बने। वह देखने को सिर दुखने का बहाना करके पतला वस्त्र सिर पर ओढ़े रसोई घर में सो गया। वह कपड़े में से सब देखता रहा। छहों भाई भोजन करने आए। उसने देखा माँ ने उनके लिए सुंदर आसन बिछाकर नाना प्रकार की रसोई परोसी और आग्रह करके उन्हें जिमाया। वह सब देखता रहा। छहों भोजन करके उठे, तब माँ ने उनकी जूठी थाली में से लड्डुओं के टुकड़े उठाकर एक लड्डू बनाया। जूठन साफ कर बुढ़िया माँ ने उसे पुकारा, बेटा छहों भाई भोजन कर गए, अब तू ही बाकी है, तू कब खाएगा? वह कहने लगा, माँ मुझे भोजन करना है, मैं परदेश जा रहा हूँ। माँ ने कहा, कल जाना है तो आज ही जा। वह बोला, हाँ जा रहा हूँ। यह कहकर घर से निकल पड़ा। चलते समय पत्नी की याद आई। वह गौशाला में कंडे बना रही थी। जाकर बोला, हम जावे परदेश आएंगे कछुकाल, तुम रहियो संतोष से धर्म आपनो पाल। पत्नी बोली, जाओ पिया आनंद से, हमारो सोच हटाए, राम भरोसे हम रहें, ईश्वर तुम्हें सहाय। देहु निशानी आपनी देख धरू मैं धीर, सुधि हमारी न बिसारियो रखियो मन गंभीर। वह बोला, मेरे पास तो कुछ नहीं, यह अंगूठी है सो ले लो, अपनी कुछ निशानी हमें दे दो। वह बोली, मेरे पास क्या है, यह गोबर भरा हाथ है। यह कहकर उसकी पीठ पर गोबर के हाथ की थाप बना दी। वह चल पड़ा। चलते चलते दूर देश पहुंचा।
वहाँ एक साहूकार की दुकान थी। वहाँ जाकर कहने लगा, भाई मुझे नौकरी पर रख लो। साहूकार को भी ज़रूरत थी। वह बोला, रह जा। लड़के ने पूछा, तनख्वाह कब दोगे? साहूकार ने कहा, काम देखकर दाम मिलता है। साहूकार की नौकरी मिल गई। वह सुबह सात बजे से दस बजे तक नौकरी करने लगा। कुछ दिनों में दुकान का सारा लेन देन हिसाब किताब, ग्राहकों को माल बेचना, सारा काम करने लगा। साहूकार के सात आठ नौकर थे। वह सब चक्कर खाने लगे। या तो बहुत होशियार बन गया है। सेठ ने भी काम देखा और तीन महीने में उसे आधे मुनाफे का हिस्सेदार बना दिया। वह कुछ वर्ष में नामी सेठ बन गया और मालिक कारोबार उस पर छोड़कर चला गया। इधर उसकी पत्नी को सास ससुर दुख देने लगे। सारी गृहस्थी का काम करा के उसे लकड़ी लेने जंगल में भेजते। इस बीच घर के आटे से जो भूसी निकलती उसकी रोटी बनाकर रख दी जाती और फूटे नारियल में पानी दे दिया जाता। एक दिन वह लकड़ी लेने जा रही थी। रास्ते में बहुत सी स्त्रियाँ संतोषी माता का व्रत करते दिखाई पड़ी। वह खड़ी होकर वहाँ कथा सुनने लगी और पूछने लगी, बहनों, तुम किसका व्रत कर रही हो? इसके करने से क्या फल मिलता है? यदि तुम इस व्रत का विधान मुझे बता दो तो मैं बड़ा एहसान मानूँगी। तब उनमें से एक स्त्री कहने लगी, ये संतोषी माता का व्रत है। इसके करने से निर्धनता, दरिद्रता का नाश होता है और जो कुछ मन में कामना होती है, माँ संतोषी की कृपा से वह सब पूर्ण होती है। तब उसने व्रत की विधि पूछी तो एक स्त्री बोली, सवा आने का गुड़, इच्छा हो तो सवा पाँच या जो भी हो सहूलियत के अनुसार लेना। बिना परेशानी और श्रद्धा प्रेम से जितना बने उसका सवाया लेना। प्रत्येक शुक्रवार को निराहार रहकर कथा सुनना, कथा के बीच में क्रम नहीं टूटे, लगातार नियम का पालन करना। सुनने वाला कोई ना मिले तो घी का दीपक जलाकर उसके आगे जाकर जल के पात्र को सामने रखकर कथा कहना। जब तक कार्य न सिद्ध हो नियम का पालन करना। कार्य सिद्ध हो जाने पर व्रत का उद्यापन करना। तीन मास में माँ पूरा फल प्रदान करती हैं। यदि ग्रह भी खराब हो तो माता पूरे वर्ष में तो कार्य सिद्ध ही कर देती हैं। फल के सिद्ध होने पर उद्यापन करना चाहिए, बीच में नहीं। उद्यापन में अढ़ाई सेर आटे का खाजा, ऐसे ही खीर, चने का साग, आठ लड़कों को भोजन कराना चाहिए जहाँ तक मिले। देवर, जेठ, भाई, बंधु ना मिले तो रिश्तेदार या पास पड़ोसी को, और नहीं मिले तो ब्राह्मण को भोजन करा के दक्षिणा देना चाहिए, नियम पूरा करना चाहिए। उस दिन घर में कोई खट्टी चीज़ नहीं, न खाना चाहिए न बनाना चाहिए। यह सुनकर बुढ़िया के लड़के की बहू चल पड़ी।
रास्ते में लकड़ी के बोझ को कुछ हिस्सा बेचा और उनसे पैसों से गुड़ चना लेकर माता के व्रत की तैयारी करने लगी। आगे मंदिर दिखा, पूछने लगी, यह किसका मंदिर है? सबने बताया, ये संतोषी माता का मंदिर है। सुनकर माता के चरणों में जाकर लौटने लगी, दीन होकर विनती करने लगी, माँ, मैं निपट अज्ञानी हूँ, व्रत के कुछ नियम नहीं जानती, मैं दुखी हूँ। हे माता, हे जगत जननी, मेरा उद्धार करो, मैं आपकी शरण में हूँ। माता को दया आई। एक शुक्रवार बीता कि दूसरे को उसके पति का पत्र आया और तीसरे शुक्रवार को उसका भेजा हुआ पैसा आ पहुँचा। या देख जेठ जेठानी मुंह सिकोड़ने लगे, लड़के ताने देने लगे, काकी के पास पत्र आने लगे, रुपया आने लगा। अब तो काकी की खातिरदारी बढ़ जाएगी। बेचारी सरलता से बोली, भैया पैसा रुपया आए हम सबके लिए कितना अच्छा है। ऐसा कहते कहते उसके आंखों में आंसू भर आए और संतोषी माता के मंदिर में गई, चरणों में गिरकर कहने लगी, माँ मुझे पैसे से क्या काम, मैं तो अपने सुहाग का दर्शन चाहती हूँ, मैं तो उन्हीं के साथ रहना चाहती हूँ। तब माँ ने प्रसन्न होकर कहा, बेटी तुम्हारा स्वामी जल्दी ही आ जाएगा। ऐसा सुनकर वो बड़ी खुशी हुई और घर में जाकर काम करने लगी। संतोषी माँ ने विचार किया कि मैंने इस भोली पुत्री से तो कह दिया कि तुम्हारा पति आएगा, लेकिन वो तो इसे स्वप्न में भी नहीं याद करता, उसे याद दिलाने को मुझे ही जाना पड़ेगा। इस तरह माँ संतोषी उस बुढ़िया के बेटे के पास स्वप्न में प्रकट होकर कहने लगी, साहूकार के पुत्र सोता है या जागता है? वह कहने लगा, माँ सोता भी नहीं जागता भी नहीं, कहो क्या आज्ञा है? माँ बोली, तुम्हारे घर बार है कि नहीं? वह बोला, सब कुछ है, माँ बाप बहू। माँ बोली, भोले तेरी पुत्र तुझे बहुत याद कर रही है, वह बहुत कष्ट उठा रही है, तुम्हारे माँ बाप उसे बहुत परेशानी दे रहे हैं, वह तुम्हारे लिए तरस रही है। वह बोला, हाँ माँ पता है, परंतु जाऊँ कैसे, परदेश में हूँ, कोई लेन देन हिसाब है ही नहीं, कोई रास्ता नहीं, मैं कैसे जाऊँ? माँ बोली, मेरी बात मान, सवेरे नहा धोकर संतोषी माता का नाम लेकर घी का दीपक जलाकर दंडवत कर दुकान पर बैठ जा, देखते देखते सारा लेन देन चुक जाएगा, जमा का माल बिक जाएगा, शाम होते होते धन का ढेर लगेगा। अब बूढ़े की बात मानकर नहा धोकर संतोषी माता को दंडवत प्रणाम कर घी का दीपक जलाकर दुकान पर बैठ गया। थोड़ी देर में रुपया लेने देने वाले आए। कोठे में भरे सामान के खरीदार नगद दाम लेकर सौदा करने लगे। शाम तक धन का भारी ढेर लग गया। मन में माता का नाम लेकर चमत्कार देख प्रसन्न हो ले जाने के वास्ते गहना कपड़ा सब खरीद लिया। यहाँ काम से तुरंत निपट कर घर के लिए रवाना हुआ। उधर उसकी पत्नी जंगल में लकड़ी लेने जाती थी। लौटते वक्त माँ के मंदिर में विश्राम करती। वह तो उसके प्रतिदिन रुकने का जो स्थान ठहरा।
एक दिन धूल उड़ती देख वह माता से पूछती है, माँ, ये कैसी धूल उड़ रही है? माँ बोली, तुम्हारा पति आ रहा है, अब तू लकड़ियों के तीन बोझ बना, एक नदी के किनारे, दूसरा मेरे मंदिर और तीसरा अपने सिर पर रख। तेरे पति को लकड़ियों का गट्ठर देखकर मोह पैदा होगा, वो यहाँ रुकेगा, नाश्ता पानी खाकर माँ से मिलने जाएगा। तब पीछे से तू बोझ उठाकर लकड़ियों के लेकर जाना और गट्ठर चौके में डालकर आँगन में आवाज़ लगाना, सासू जी, लकड़ियों का गट्ठर लो, भूसे की रोटी दो, नारियल में पानी दो, क्या आज कोई मेहमान आया है? माता ने बहुत अच्छा कहकर प्रसन्न मन से लकड़ियों के तीन गट्ठर बनाए। एक नदी के किनारे और एक माँ के मंदिर और तीसरा अपने सिर पर रखा। इतने में इधर मुसाफिर आ पहुँचा और फिर खा पी करके वह अपने गाँव, अपने घर गया और फिर पीछे से बहू गई और गट्ठर लिए भारी बोझ को आँगन में डालकर ज़ोर से तीन आवाज़ दी, लो सासू जी लकड़ियों का गट्ठर लो, भूसे की रोटी दो, क्या आज कोई मेहमान आया है? यह सुनकर उसकी सास बाहर आकर अपने दिए कष्ट को भुलाने हेतु कहने लगी, बहू ऐसा क्यों कहती हो, तेरा मालिक ही तो आया है, आ मीठा चावल खा, भोजन कर, गहने कपड़े पहन। उसकी आवाज़ सुनकर पति बाहर आया, अंगूठी देखकर व्याकुल हो गया। माँ से पूछने लगा, माँ ये कौन है? माँ बोली, बेटा यह तेरी बहू है, जब से तू गया है तब से सारे गाँव में भटकती फिरती है, घर का कामकाज कुछ नहीं करती, चार पहर खाती है। वह बोला, मैंने इसे भी देखा और आपको भी, अब मुझे ऊपर की चाबी दो, मैं वहीं रहूँगा। माँ बोली, ठीक, जैसी तेरी इच्छा। वह दूसरे ऊपर मकान की चाबी फेंक दी और लेकर के गया। अपने पत्नी के साथ राजा के महल के समान ठाट बाट बनाकर रहने लगा। अब बहुत सुख भोगने लगी। इतने में शुक्रवार आया। शुक्रवार के दिन अपनी पति से बोली, मुझे संतोषी माता के व्रत का उद्यापन करना है। बोला, हाँ क्यों नहीं, खुशी से करो। और वो उद्यापन की तैयारी करने लगी। जेठानी के लड़कों को भोजन के लिए कहने गई। उन्होंने कहा कि हाँ ठीक है अपने बच्चों से, लेकिन पीछे से तुम भोजन करने के बाद खटाई मांगना, जिससे इसका उद्यापन न पूरा हो। लड़के भोजन करने आए, खीर भर पेट खाया, लेकिन बाद में कहा, अब हमारा मन कर रहा है कुछ खट्टा खाएँ, हमें कुछ दो खाने को। वह बोली, खटाई नहीं दी जाती, ये संतोषी माता का प्रसाद है। लड़के बोले, पैसा तो दे दो। बेचारी कुछ समझ ना पाई, पैसे दे दिए। लड़के गए दुकान पर इमली खटाई कुछ लेकर खाने लगे। इतना देखकर माँ बहू पर बड़ी क्रोधित हो गई। इधर राजा के दूत उसके पति को पकड़कर ले गए। जेठ जेठानी मनमाने वचन कहने लगे, लूट लूट कर धन इकट्ठा कर लाया है, अब सब मालूम पड़ जाएगा जब जेल की मार खाएगा। बहू से यह सब सहन नहीं हुआ। रोती हुई माँ के मंदिर गई, कहने लगी, हे माँ, तुमने क्या किया? हंसाकर अब भक्तों को रुना रुलाने लगी। माता बोली, बेटी तूने उद्यापन करके मेरा व्रत भंग किया है। वह कहने लगी, माता मैंने कुछ अपराध किया है।
मैंने तो भूल से लड़कों को पैसे दिए थे, मुझे क्षमा करो, मैं फिर तुम्हारा उद्यापन करूँगी। माँ बोली, अब भूल मत करना। वह कहती है, भूल नहीं होगी, अब बतलाओ पति कैसे आएँगे? माँ बोली, जा तुम्हारा पति रास्ते में ही मिल जाएगा। वह निकली और रास्ते में ही पति आता मिला। पूछने लगी, कहाँ गए थे? बोला, इतना धन कमाया है तो टैक्स राजा ने मांगा था, वही भरने गया था। वो बोली, चलो अब घर चलते हैं। और फिर से अगले शुक्रवार के लिए उद्यापन के लिए पति से बोली। पति ने कहा, हाँ करो। बहू फिर जेठ के लड़कों को कहने गई। जेठानी ने एक दो बातें सुनाई और लड़कों को सिखाने लगी खटाई मांगना। लड़के भोजन से पहले ही बोले, हमें खीर नहीं, हमें कुछ खट्टा दो। बोली, खटाई नहीं मिलेगी। फिर ब्राह्मण के लड़कों को लाकर भोजन कराने लगी और यथाशक्ति दक्षिणा देकर उन्हें प्रसन्न किया। माता संतोषी प्रसन्न हो गई। माँ की कृपा से नौवें मास में चंद्रमा के समान सुंदर पुत्र हुआ। पुत्र को पाकर प्रतिदिन माता जी के मंदिर को जाने लगी। माँ ने सोचा, यह रोज आती है, आज क्यों ना इसके घर चलूं। यह विचार कर माता ने भयानक रूप बनाया। गुड़ चने से सना मुख, ऊपर सूंड के समान होठ, मक्खियां भिनभिना रही थीं। देहली पर पैर रखते ही उसकी सांस चिल्लाई, देखो रे, कोई चुड़ैल डाकनी आ रही है, लड़कों इसे भगाओ नहीं तो किसी को खा जाएगी। लड़के भगाने लगे, चिल्लाकर खिड़की बंद करने लगे। बहू रोशनदान से देख रही थी, प्रसन्नता से पागल हो चिल्लाने लगी, आज मेरी माँ मेरे घर आई है। बच्चे को दूध पीने से हटाने लगी। इतने में सास का क्रोध फूट पड़ा। वह बोली, इतनी उतावली हो रही है, बच्चे को पटक रही है। इतने में ही माँ के प्रताप से लड़के ही लड़के नजर आने लगे। वह बोली, माँ मैं जिनका व्रत करती हूँ ये वही संतोषी माँ है। सबने फिर माँ के चरण पकड़े और विनती करके कहने लगे, हे माँ, हम मूर्ख अज्ञानी हैं, तुम्हारे व्रत की विधि नहीं जानते। व्रत भंग करके हमने बड़ा अपराध किया। हे जगत माता, आप हमारे अपराध को क्षमा करो। इस प्रकार जब बहू ने कहा ही नहीं माँ क्षमा कर दो, तो प्रसन्न होकर माँ संतोषी ने सबको क्षमा कर दिया। बहू को प्रसन्न होकर के बोले कि जो भी हमारा व्रत करेगा, हमारी पूजा करेगा, उपवास करेगा, हमारे नाम का जप करेगा, उसको सभी प्रकार के सुख प्राप्त होंगे और उसका मनोरथ सफल होगा। संतोषी माता की जय।